अगर आप MDCAT 2021 देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है जैसा कि काफी ज्यादा चांसिस हैं कि MDCAT 2021 ओनलाइन होगा और काफी स्टूडेंस कोस्चन करे होते हैं कि ओनलाइन किस तरह होगा कि आग घर पे होगा तो मैंने पिछली वीडियो में भी आपको उपता है था कि ओनलाइन MDCAT घर पे नहीं होगा बलके आप सेंटर में जाएंगे वहां कंप्यूटर पर आपका ओनलाइन MDCAT होगा यूटी लास्ट येर से ओनलाइन ECAT कंड़क करा रही है विर्चुल यूनिवस्टी साथ कोलाबरेशन से और अगर MDCAT ओनलाइन होता है तो PMCB विर्चुल यूनिवस्टी से में भी कोलाबरेशन करें और जिन कंप्यूटर पर ECAT होने है उन्हीं कंप्यूटर पर आपका MDCAT होगा और UET ने 2021 ECAT का शडूल अनौस कर दिया है और FSE एक्जैम से पहले इस बार ECAT होने जा रहा है और MDCAT स्टूडेंट्स के लिए गुड निउज ये है कि आप भी ECAT दे सकते हैं और टू फील्स हैं जिसमें आप अप्लाय भी कर सकते हैं उमेंसे एक बायो मेडिकल अंजीनिंग है तो MDCAT स्टूडेंट्स को ये एंटी टेस्ट जरूर देना चाहिए एक तो आपकी ओनलाइन के हवाले से प्रैक्टिस होगी कि आपने कंप्यूटर पर MDCAT कैसे अटेम्ट करना ये आपको पता चल जाएगा और सेकंड इसमें सिमिलर सब्जेक्ट्स हैं फीजिक्स, कमिस्ट्री, बॉयलजी और इंग्लिश जो के आपके MDCAT में होंगे तो आपकी एंट्री टेस्ट की पहले से प्रैक्टिस हो जाएगी जो के आपको बाद में काफी helpful साबित होगी आपके लिए और जब आप MDCAT देने जाएंगे तो आपको काफी कुछ पता होगा कि आपने पहले एक बार एंट्री टेस्ट की environment देख ली होगी के ऐसे computer पढ़े होते हैं ऐसे attempt करना होता है तो जब MDCAT आप देने जाएंगे तो आप ज्यादा nervous नहीं होगे क्योंकि आपको चीजों का पहले से पता होगा थर्ड आपके पास एक backup यह होगा कि अगर आपका MBBS में admission नहीं होता तो biomedical engineering एक बहुत अच्छी field है और आप इसमें apply कर सकेंगे अगर आपने ये anti-test दिया होगा और total 10,000 plus mcqs हैं और इसकी आप width देख सकते हैं काफी ज्यादा क्योंकि ये four books का combination है biology, chemistry, physics और English हर subject के 2500 plus mcqs शामिल किया गया है और total 10,000 plus mcqs इसमें शामिल किया गया है और ये आग खान, numz और mcqs के अवाले से काफी beneficial है इसमें chapter wise questions दिये गें mcqs दिये गें आपने जिस chapter की preparation की text book से आपने उस chapter को read किया और उसकी अच्छी preparation के लिए और practice के लिए फिर उस chapter के आप इस book से mcqs पढ़ सकते हैं और काफी ज्यादा आपके इस तरह concepts clear हो जाए और फिर आपको pay करना होगा और इसकी जो price है 2200 रुपीज including delivery charges है और अगर cash on delivery करेंगे तो 75 रुपीज cash on delivery का tax होता है तो order करने के लिए ये whatsapp number show हो रहा होगा इस पे आप message कर सकते हैं तो अभी schedule आपको मकमल बताने जा रहे हैं ECAT का, UT का, मैं तमाम MDCAT students को suggest करूँगा कि य यह आप लाजमी थे और सबसे पहले orientation day है यहां पर orientation session तो यह ज्यादा ECAT students के लिए important है उनका पहली बार होने जा रहा है तो उनको बताया जाएगा किस तरह आपने attempt करना है तो आपको इसमें शामिल होने की ज़रूरत नहीं है orientation session में और next anti-test की date जो है 24th मई से 27th मई तक यह anti-test हो रहे है different days पर होंगे और सुबा शाम इस तरह different timing पर भी test होते है online एक दिन सारे नहीं होते तो यह 24th मई से 27th मई आपको पता चल रहा होगा कि FSC exam से पहले होने जा रहा है यह anti-test और लाजमी आपको दे आप यह दे हो और इसके बाद यहां पर देख सकते हैं कि apply करने क day 12th April से 17th मई तक आप apply कर सकते हैं और apply करने के लिए आपने HBL बैंक की ब्रांची से token लेना होगा और online आपने token लेके token नबर fill करके farm fill करना होगा और UET की website पर जाके आपने यह farm fill करना है और जो admit card होगा role number slip जब आप apply कर लेंगे तो वो भी आपको UET की website से मिल जाएगी और नीचे subjects का combination दिया गया है तो MDCAT students के लिए यहां पर देख सकते हैं कि physics, chemistry, English और biology का भी subjects combination है जो के बिलकुल same MDCAT subjects वाल है कि आपके MDCAT में भी यही subjects होते हैं तो आपकी online भी practice होगी same subjects हैं MDCAT वाले आपकी entry test की MDCAT के वाले से भी practice होगी और यह आपको काफी benefit देगा MDCAT के लिए तो यह आप लाजमी दें और जो student बुक आडर करना चाहते हैं यह WhatsApp नमबर शोरा वो उस पे message करके आप भुक भी आडर कर सकते हैं और वीडियो को आपने like जरूर करना है और जो student इस चैनल पर admission वाले उस्तार पर नए है इसे subscribe करके bell लाजमी प्रेस कर लें ताकि next updates आ subscribe की जाती है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में अल्ला आफिस